दोस्तों, ये कहानी एक ऐसी फैमिली की है जो एक दूसरे से ही भटाभट भटाभट करते रहते हैं और इस पूरी मूवी में वही है जो तुम सोच रहे हो। तो चलिए देखते हैं क्या बवाल है इस मूवी में। कहानी की शुरुआत में हम इसी फैमिली को देखते हैं जो अपनी फ़ोटो खिंचवा रही होती है, जिनमें उनका सबसे छोटा लौंडा रोमन जो बहुत बावला होता है और इसकी एक सौतेली बहन मैरी होती है और रोमन का बड़ा भाई पेरी, वो इतना कूल है कि रोमन की उससे जलती है और इस फैमिली में इनके मॉम डैड भी होते हैं। रात को ये सभी डिनर करते हुए मसाले वाली बातें करते हैं। अगले दिन रोमन की माँ क्लैरा को रोमन के स्कूल में बुलाया जाता है, जहाँ पर प्रिंसिपल बताता है कि तुम्हारा लौंडा बायोलॉजी की क्लास में हैंडपंप नचाता हुआ पकड़ा गया है और तो और उसके ठरकी दोस्तों ने उसकी वीडियो भी बना ली है। लेकिन रोमन की माँ को ये बात सुनकर जरा भी फ़र्क नहीं पड़ता है। वो कहती है, बस हैंडपंप ही तो नचा रहा था, कौन सा मैडम में नचा रहा था। ये सुनकर प्रिंसिपल रोमन का स्कूल से नाम काट देता है। इसके बाद क्लैरा रोमन से मिलती है। वो कहती है, बेटा तुम्हें शर्माने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस उम्र में अक्सर बच्चे हैंडपंप नचाते हैं और तुमने कोई क्राइम थोड़ी किया है, ये तो सब हक से करते हैं। तो जो चाहे जैसी भी बात मुझे बता सकते हो। तो रोमन कहता है, मॉम, मुझे ये मेरे दोस्तों ने करने को बोला था और अब वो मुझे फंसा रहे हैं। तो क्लारा कहती है, कोई बात नहीं, तू घर चल। रात को क्लारा इस बारे में अपने पति को बताती है तो वो कहता है, हमने तो इस बारे में अपने बच्चों से कभी बात नहीं की और अब हमें करनी चाहिए। तो क्लारा कहती है, हम अपने बच्चों के लिए सब कुछ करते हैं, लेकिन जब इसकी बारी आती है तो हम उन्हें कुछ नहीं बताते। और बातें करते करते ये दोनों ही चालू हो जाते हैं। अगली सुबह क्लारा मैरी और पेरी से भटाभट भटाभट के बारे में पूछती है और जब वो रोमन से पूछती है तो वो कहता है, मेरा मेरी बंदी से ब्रेकअप हो गया है और अब मैं नई बंदी पटाने में लगा हूँ। ये सुनकर फैमिली के सभी लोग उस पर हंसने लगते हैं, जिससे रोमन सैड सा हो जाता है। इसके बाद क्लारा अपने गार्डनर से मिलने जाती है और वो उससे पूछती है कि जब से तुम्हारी लुगाई की मौत हुई है तब से तुम मज़े लेने के लिए क्या करते हो? तो वो कहता है, जब मेरी लुगाई मरी थी उसके बाद मैं किसी और को चाहने लगा था, पर तभी मुझे एहसास होता है कि मैं अपनी मरी हुई वाइफ को धोखा दे रहा हूँ, इसीलिए मैं भी हैंडपंप ही नचाता हूँ और इस उम्र में भी मुझे भी मज़े चाहिए, लेकिन मेरी उम्र की कोई भी मुझे औरत नहीं मिलती। कुछ दिनों बाद रोमन के डैड रोमन की लव लाइफ के बारे में पूछते हैं। वहीं दूसरी तरफ़ क्लारा पेरी से उसकी लव लाइफ के बारे में पूछती है। रोमन अपनी लव लाइफ के बारे में बताने में कंफर्टेबल नहीं होता और वो रोता हुआ वहाँ से चला जाता है, क्योंकि भाई बंदी ही नहीं है तो बताएगा क्या। कुछ दिनों बाद दिखाया जाता है कि रोमन जिस लौंडिया को पटा रहा था वो अब उसे पटा लेता है और उससे अपनी फीलिंग शेयर करता है। तभी अचानक से ये दोनों चुम्मा चुम्मी करने लगते हैं और अगले ही दिन वो उसे अपनी फैमिली से मिलवाने लाता है। अब भाई बंदी बन गई है तो लाएगा तो है ही। और आज घर पर सारे भाई बहन अपने अपने जीएफ और बीएफ के साथ आए हुए थे और आज फैमिली के सभी लोग भटाभट भटाभट करेंगे। रोमन अपनी बंदी को रूम में ले जाकर दबा के पेलम पिलाई करता है और अब सभी लोग ही कर रहे होते हैं। इसके बाद सब लोग इकट्ठा होकर अपने अपने बारे में बताते हैं। मैरी और उसका बंदा बताते हैं कि उन्हें अकेले में गुलाबी फ़िल्में देखने में मज़ा आता है। मैरी का बीएफ कहता है, उसे मैरी की स्माइल देखना बहुत पसंद है, जिस पर मैरी कहती है, झूठ मत बोल, तुझे मेरे साथ ढपली बजाने में मज़ा आता है। फिर पैरी बताता है कि उसे दोनों जेंडर के लोग पसंद है, यानी कि वो तो मिठ्ठा है, लेकिन फिर भी उसके मॉम डैड उसे एक्सेप्ट कर लेते हैं। मूवी के लास्ट में ये फैमिली फिर से फ़ोटो खिंचवा रही होती है और आज सभी लोग काफ़ी खुश होते हैं, क्योंकि रोमन अपनी बंदी के साथ है, मैरी अपने बंदे के साथ है और पैरी अपने बंदे के साथ है और यहीं पर इस मूवी का एंड हो जाता है। दोस्तों, ये काफ़ी शॉर्ट एक्सप्लेन किया है क्योंकि इस पूरी मूवी में वही सब है जो आपको देखना है। अगर आपको मेरा एक्सप्लेन पसंद आए हो तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। तो मिलते हैं आपसे ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।